आज के हमारी मूवी एक्जवाटिका ये 1994 की एक हॉलिवड मूवी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कहना चाहता हो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करतीजेगा इससे चैनल हो रही है वहां एक मिरेर है और उसके पीछे कुछ ऑफिसर्स है इनकी बातों से हमें पता चलता है कि थॉमस पर वो शक कर रहे है चेकिंग के बाद थॉमस बाहर निकला वह जहां जाने वाला था वहां और एक आदमी जाने में इंट्रेस्टेट था उसने थॉमस से खा कि ह हम दोनों कैप शेर कर लेंगे थॉमस भी इसके लिए एकरी करता है जब दोनों टैक्सी में हैं तो हम देख सकते हैं कि थॉमस एक चीज को चेक कर रहा है यानि कि एरिपोर्ट पर उसने कुछ छुपाया हुआ था एरिपोर्ट वर मिला हुआ आदमी और थॉमस एक घर जान इसे मिल जाएंगे डारेक्ली यान में थॉमस को पे नहीं करता थॉमस जब घर पर आया तो उसने अपने स्टमक को कुछ ट्रैप किया हुआ था इस स्ट्रैप में उसने कुछ अंडे चुपाय हुए है इसके बारे में जैसे मूवी आगे बड़ेगी वैसे हमें पता चल ज सब्सक्राइए इसके बाद हमें क्लब दिखाय जाता है जिसका नाम है एक जॉकर कर सकते हैं इसे लड़की के साथ प्राइवाटे सेशन भी कर सकते हुए यहीं इसका काम है इसी कलब में और भी हमारा एक main character हम देख सकते हैं जिसका नाम है Francis Francis यहाँ audience में बैठा हुआ है Stage पर Christina अपना शोग करती है उसके बाद Francis अपना private session book करता है इसके parallel की scene में हम देख सकते हैं यह Thomas के पास concert की ticket है वो खुद इस concert को देख सकता है या ticket sale कर सकता है वो फिर उसका एक ticket इसी और को sale करता है और एक concert देखने के लिए जाता है जिस आदमी के साथ उसने एक concert देखा उसे वो check out कर रहा था शोग खतम हो जाने के बाद इसी आदमी से Thomas बात करता है कहता है कि मुझे gift मिले थे और मैंने तुमें अब ये sale किये है तो मुझे बुरा लग रहा है उस आदमी को उसके पैसे वो वापस कर देता है उस आदमी को लगता है कि शायद Thomas उसे like करता है वो फिर उसे बुछता है अब तुम चाहो तुमें तुमें ड्रीन पर ले जा सकता हो Thomas इसके लिए मना कर देता है इसके बाद हमें फिर से एक लब दिखाया जाता है Francis शोग देख रहा था पर वो stressful है इसी वज़े से वहाँ से चला जाता है इसके बाद Nixon में हम देखते है कि Thomas अपने बेबी सीटर को उसके घर छोड़ रहा है पहले बेबी सीटर Francis से बहुत सारे question पुछती थी Francis उसे कहता है कि हम इतना boring हूँ कि तुम मुझे अब कोई भी question नहीं पुछती है वो हमेशा अपने headphones लगा कर ही गाड़ी में बैठती है वो गहती है कि ऐसा नहीं है अगर आप जाहो तो मैं आपसे question पूछ सकती हूँ इसके बाद ही बेबी सीटर वहाँ से चली जाती है एक्चुल में Francis जब भी घर से बाहर जाता है तो इसी बेबी सीटर को घर पर रख कर जाते है इसके next scene में हम फिर से club देखते है club में सब लड़कियों को introduce करवाने वाला Eric यसे उसके boss ने बुलवाया है boss का नाम Zoe है Zoe Eric से यहती है कि जब तुम और लड़कियों को introduce कराते हो तो तुमारी tone नॉर्मल होती है प्रड़क्शन के पार्ट में वो खुद involved होना चाहती है Eric कहता है कि मैं जो काम करता हो यह बहुत ही important है लोगों को मैं convince करता हो कि इन लड़कियों के साथ उन्हें private session चाहिए तुमारी इस हालत में अगर तुम यह काम करोगी तो लोगों को यह अच्छा नहीं लगेगा actual में जोई pregnant है इसी वज़े से वो कह रहा था हमें इस से इन से पता चलता है कि यह baby Eric का है इस baby के बारे में जोई Eric से बात करती है उसे पुछती है इस baby के बारे में तुमें क्या लग रहा है तुम feel क्या कर रहे हो relationship है जो एको baby चाहिए था तो Eric ने सिर्फ उसे help की थी बेवी के बर्द के बाद Eric से उसका कोई भी relationship नहीं रहेगा इसी तरी के कई contact है इसके बाद next year में हम देखते है Thomas animal sale करता है उसके पास उससे मिलने के लिए Francis आता है Francis एक accountant है अब Eric का जो business है इसे वो audit करने वाला है इन दोनों में conversation होती है Thomas Francis से बुशता है यह सब audit करने में तुम्हें कितना time लगेगा Francis कहता है कि तुमने अपने book सही से नहीं लगाये है तो मुझे एक week तक लग सकता है हम देख सकते हैं कि Thomas को audit हो रहा है तो ज़रा tension में है इसके बाद next time में हम देखते है क्रिस्टिना जोय के साथ बात कर रही है पहले क्रिस्टिना और Eric का affair था अब उनका break up हो चुका है क्रिस्टिना अब जोय के साथ relationship में है वो जोय से कहती है कि तुम Eric को fire क्यों नहीं कर देती है उन दोनों में relationship में इसी वज़े से Eric जलता रहता है वो कहती है अगर तुम उसे fire करोगी तब उस पर एक ऐसान ही करोगी ये सब situation में आपको फिर से बताता हो जोय actual में Eric के baby से pregnant है पर जोय और Eric में एक contact है कि Eric इस baby से कोई भी सम्मन नहीं रहेखेगा for example वो एक surrogate father है Christina और Eric में relationship थी जो अब तूट चुकी है इसके opposite में Christina और जोय इन दोनों में relationship है Nixon में हम देखते हैं Francis जब Thomas के लिए audit कर रहा था तब Thomas के एक ट्रॉवर में उसे gun मिली gun देखने के बाद वहाँ से वो चला कया जाते जाते Thomas से उसने कहा तुम्हारे books बहुत ही suspicious है तुम जो भी काम करते हो यह manage करने के लिए किसी को तुमें hire करना चाहिए इसके बाद Francis अपने babysitter को लेने के लिए उसके घर जाता है babysitter के जो father है यह भी Francis के अच्छे friend है Francis फिर babysitter को घर पर छोड़ कर क्लब में क्रिस्टिना का डांस देखने के लिए पहुचाता है इसके पैरलल के सीन में हम देखते है Thomas ने फिर से concert के लिए दो tickets पाई किये है last time उसने जो किया था यही वो फिर से करने वाला है एक stranger के साथ concert देखने वाला है क्रिस्टिना का डांस देखते होगत Francis उसके लिए वरी करता है गहता है डांस करते होगत अगर किसी ने तुम्हें हर्ट कर दिया तो क्या होगा अगर तुम्हें प्रोटेक करने के लिए मैं यहां नहीं होगा तो फिर क्या होगा क्रिस्टिना कहती है तुम हमेशा मुझे प्रोटेक करोगे कोई भी वरी मत करो अब यह क्या था इसकी मिस्ट्री हमें मूवियों में आगे पता चलेगी घर आने के बाद अपनी बेबिसीटर को Francis घर छोड़ता है उसकी बेबिसीटर कहती है जब भी तुम घर पर आते हो तो मेरे फादर बहुत ही uncomfortable महसूस करते है क्या आप दोनों एक दूसरी के friends नहीं है Francis कहता है कभी-कभी friendship उसी तरीके से होती है जैसे आप बड़े होते जाते हो तब आपके साथ एक baggage होता है यानि कि emotional कुछ बुरी चीज़े आपके साथ हुई होती है जो आप साथ लेकर चलते हो Francis पर उसे समझाता है कि इस baggage के साथ आप friendship करते हो कभी-कभी इसे आप hide करते हो और कभी-कभी नहीं कुछ लोग तो friendship भी नहीं रखते तुम्हारे फादर इस टाइब के baggage को छुपाते नहीं और फिर भी मेरे साथ friendship में है वो कहता है इसायद हम दोनों की friendship uncomfortable है पर कभी-कभी friendship उस तरीके से हो सकती है Francis से बेबिसिटर ने बात की तु उसे बहुत अच्छा लगता है इसके बाद next scene जो हम देखते है एक past का है एक search बार्टी चल रहे थी यानि की कुछ लोग मिलकर कुछ ढूंड रहे थे वही पर first time Eric और Christina मिले थे Christina Eric से बुझती है कि अपने life में तुम क्या करना चाहते हो Eric Christina से कहता है कि अब तो मैं taxi driver हू पर मैं DJ वेगरा बनना चाहता हू मेरी voice के साथ कुछ करना चाहता हू Christina Eric से कहती है कि मुझे लगा था कि तुम ऐसा ही कुछ करते हो तो तुमारी voice बहुत ही अच्छी है तुमारी बाते सुनना इससे बहुत ही easy हो जाता है Eric Christina से बुझता है कि तुमारे कोई friends है Christina कहती है कि मेरे जादा कुछ friends नहीं है Eric Christina से कहता है कि आज मुझे लग रहा है कि मेरे कोई friends होने चाहिए थे क्रिस्टिना बुष्टी कि ऐसा क्यों तो कहता है कि आज मैं तुमसे मिला हूँ तो इस सब के बारे में मेरे friends को कहना चाहता हूँ पहली बार मिलने के बाद ही को Cristina को अब बहुत ही like करने लग चुका है अब present में हम देखते हैं कि जब भी Eric और Cristina एक दूसरे के सामने आते हैं तो घिनोंनी नज़रों से एक दूसरे को देखते हैं इन दोनों में relationship बहुत ही अब खराब हो चुकी है इसी टाइफ के एक इंकाउंडर के बाद क्रिस्टीना जोय के पास आती है वो जोय को कह दिये कि तुम्हें और एरिक में जो कॉंटेक्ट है इससे मैं डिस्गस्टेड हूँ इसके पैरलल में हम देखते हैं कि तॉमस एक स्टेंजर के साथ कंसर्ट देखने के लिए आया हुआ है अब जिसके साथ हो था उसे हो लाइक कर रहा था लास्ट टाइम उसने जैसा किया था कंसर्ट हो जाने के बाद जिसके साथ हो कंसर्ट देख रहा था उसके पैसे उसे वापस कर दिये यह ट्रीक को फिर से इस आदमी के साथ भी करता है इस आदमी को लाइक करता है तो फिर यह दोनों Thomas के घर पर आते है घर आने पर थोड़ी सी बाते करते है हैंग आउट करते है Thomas के घर पर यह आदमी कुछ अंडे देख सकता है देखने के लिए आया वो फिर से वरी कर रहा था कि जब वो क्रिस्टिना के साथ नहीं होता है तो शायद उसे कोई हर्ट कर सकता है इसके बाद वो बहुत ही डिस्टब हो गया और वाश्रूम चला आया फ्रांसिस जनरली क्रिस्टिना को पूरी रात के लिए बुक कर लेता है पूरी रात तक उसका डांस देखता रहता है वो अच्छे से बात करते है तो एरिक जेलेस हो जाता है फ्रांसिस जब वाश्रूम आया हुआ था कि उसके पीछी पीछी एरिक आ गया उससे वो बात करता है एरिक कहता है तुम और क्रिस्टिना अब बहुत ही अच्छे फ्रे वहार निकाल देता है रात में जब अपनी बेबी-सिटर को घर पर छोड़्र रहा था तर उसकी बेबी-सिटर ने उसके सर पर एक छोड़ देखी वो पुछती है क्या तुम ठीक हो Francis को अब अपने खुद के existence पर questions आ रहे है वो कहता है जब हमने किसी से मांगा ही नहीं कि हमें इस world में रहना है तो हम क्यों रह रहे है उसे suicide के thought आ रहे है Eric ने Francis को club से बाहर निकाल दिया तो Francis कोई case विगराना करे तो इसी वज़े से जोई उससे questions पूछती है कहती है कि तुम्हें उसे warning देनी चाहिए थी डालेकल उसे बाहर क्यों fake दिया Eric कहता है कि मेरा impulsive decision था मुझे लगा था शायद वो क्रिस्टिना को hurt करेगा क्रिस्टिना भी इस conversation में Francis की side लेती है कहती है Francis ने मुझे touch तो किया पर उसका वैसा meaning नहीं था जो है इस बात को सही से समझ नहीं पाती प्रिवियस के scene में हमने देखा था कि Thomas एक आदमी के साथ intimate हुआ था जब सुबा होती है तो आदमी वहाँ से जा चुका है और Thomas के अंडे भी वहाँ से गायब है Francis उस आदमी को call लगाता है तो आदमी कहता है मैं तुमसे फिर से मिलना चाता हूँ इसलिए वह अंडे लेकर जा चुका है इसके बाद हम फिर से flashback का scene देख सकते हैं यह जो scene है इसमें Eric और Christina फर्स टाइम मिले हैं और हो कुछ ढून रहे है इन दोनोंने बहुत सारी बाते हुए और Eric और Christina बहुत ही अच्छी लगती है Christina से कहता है कभी कभी मुझे life में लगता है यह मैं कभी भी satisfied नहीं होंगा इसी वज़े से मुझे से बहुत सारी चीज़े छोट जाती है अब मैं तुम से मिला हो तो तुम मुझे बहुत ही अच्छी लगी मुझे लगता है शायद तुम भी मुझे छोड़ कर चली जाओगी इसके बाद हम फिर से present देखते है लास नेट Francis जो भी बाते कर रहा था इससे उसकी babysitter वरीड है वो अपने डैट से कहती है Francis के लिए मैं अब babysit नहीं करना चाती है यहां में पता जलता है Francis की पहले family हुआ करती थी family की date के बाद भी Francis वेविसिटर को घर पर लेकर जाता है और घर का ख्याल रखने के लिए गयता है लास नाइज जो हुआ था Francis को directly क्लब से बाहर निकाल दिया गया था तो क्रिस्टिना से और वो फिर से बात करना चाता है उसे कुछ questions है पर वो क्लब में नहीं जा सकता वो जब Thomas को audit करने के लिए फिर से उसके पास आया तो उसने उससे बात किये Francis ने कहा कि तुम क्लब में जाना वो आ जाकर क्रिस्टिना से मिलना Francis ने उसे कुछ questions दिया है वे यह सब questions क्रिस्टिना से पूछने है Thomas यह नहीं करना चाता Francis कहता है मुझे तुमारे illegal business के बारे में पता है जो animal के अंडे तुम supply करते हो यह $200,000 का तुमारा business है तुम सही से उसकी accounting नहीं रखते है जो मैंने अब पकड़ लिया है government को तुम पर पहले ही शक था जो मैं confirm कर सकता हूँ Francis ने अब जो Thomas को blackmail किया है तो Thomas के पास भी ज़्यादा कुछ option नहीं है वो रात में जाता है और क्रिस्टिना का डांस पाय करता है Thomas क्रिस्टिना से बुछता है जिस आदमी के लिए कल तुम डांस कर रहे थी उसे बाहर क्यों फेक दिया गया क्रिस्टिना थॉमस से यह थी है कि उसे मुझे टच नहीं करना चाहिए था थॉमस सुचता है तुम्हें क्या लगता है उसके माइड में जल क्या रहा था जब उसने तुम्हें टच किया क्रिस्टिना गेती है हम दोनों में रिलेशन्शिप बहुत ही अलग है कुछ सालों पहले उसकी वाइफ और डॉर्डर का मुर्डर हो गया था पुलिस को लगा कि यह मुर्डर फ्रांसिस नहीं किया है उन्होंने फ्रांसिस को बहुत टॉर्चर किया था बाद में रियल किलर पकड़ा गया और फ्रांसिस फ्री था पर अब भी फ्रांसिस को इस चीज़ के वारे में बहुत बुरा लगता है अपनी फैमिली को बहुत ही मिस करता है फ्रांसिस और क्रिस्टिना एक दूसरी को जानते हैं और वो कहती है कि हम दोनों में एक अंडरस्टैंडिंग थी कुछ अंस्पोकन रूल्स थे जो उसे नहीं तोडने चाहिए थे क्रिस्टिना और थॉमस में कन्वासेशन बहुत ही डीप हो चुकी थे यह जब एरिक ने देखा तो फिर से वो जेलस हो गया था तोमस जब वाश्रूम गया तो उसके पीची पीचे फिर से एरिक आया उसने कहा कि तुम क्रिस्टिना से बहुत यह अच्छे से बात कर रहे थे कुछी घंटों में तुम दोनों अच्छे से फ्रेंड्स बन चुके हो गयता है क्रिस्टिना और मेरा हम दोनों का रिलेशन्शिप भी ऐसा ही था मैं फर्स टाइम उसे मिला और मुझे लगा कि मैं हमेशा से उसे जानता हूँ मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ एरिक का इस तरह से थोमस से बात करना यह बहुत ही वीर्ड था थोमस जब क्रिस्टिना के पास आता है तो उसे सब कुछ यह चीज़ बताता है क्रिस्टिना समझ जाती है कि एरिक ही होगा वो यह भी figure out करते है कि शायद फ्रांसिस से कल एरिक ने बात की थी क्रिस्टिना फिर जोय को यह सब बताती है उसकी कम्प्लेइन करते है एरिक अपने सफाय में कुछ कहता है पर क्रिस्टिना उस पर बहुत जादा नाराज है एरिक को लगता है कि शायद वो फिर से क्रिस्टिना को पा सकता है पर इन दोनों में रिलेशन्शिप बियोंड रिपेर चली गई है रात में फ्रांसिस ने कलब में आने का ट्राई किया पर उसे किसी ने भी आने नहीं दिया इस चेज से फ्रांसिस बहुत ही चेट चुका है नेक्स डे जब वो थॉमस से मिलता है तो उसकी गन ले लेता है कहता है कि अब मैं एरिक को जाकर मार आऊंगा Francis ने जब Thomas को कलब में भेजा था तो Thomas के पास एक माइक्रोफोन था Thomas Christina से जो भी सब बाते कर रहा था यह सब Francis गाड़े में सुन रहा था Francis को अब पता चल चुका है कि Eric ने उसे सेट अब किया था उसने उसे मनिपलेट किया कि वो Christina को टर्च करे Francis इस बात से बहुत ही गुसा है वो नेक्स दिन जब Thomas से मिलने के लिए आता है Thomas की गन वो ले लेता है Thomas उसे कहता है तुम यह क्या कर रहे हो Francis कहता है मेरी लाइफ में मुसे सब चीज़े चीन ली गई है वो कलब में आकर Krishna से जब बात करता था तो उसे अच्छा लगता था अब यह भी चीज एरिक की वज़े से उसे चीन गई है अब वो एरिक को मार डालना जाता है Francis ने फिर Thomas के साथ प्लैन बनाया उसने कहा कि तुम जाकर Krishna को टच करना एरिक जब तुमें कलब से बाहर निकालेगा तब मैं उसे मार डालूँगा यह उनका प्लैन एक्जिगूट हो ही रहा था तब ही एरिक खुद से कलब से बाहर निकल गया फ्रांसिस के हाथ में उसने गन देखी एरिक कहता है मैं तुम्हारे बारे में सब को जानता हूं अगर तुम चाहो तो मुझे मार सकते हो वो उसे एक बात बताता है कहता है तुम्हारे बेटी की डेट बोडी मुझे ही मिली थी एरिक अपने ब्रेक अप की वज़े से दुखी है और फ्रांसिस अपनी बेटी की वज़े से Francis फिर अपना mind change कर लेता है और रोने लग जाता है ये एक दूसरे को सहारा देते हैं अब हम flashback में भी देख सकते हैं कि जब Eric और Christina कुछ ढून रहे थे तो उन्हें Francis की बेटी की ही body मिली थी इसके बाद हमें और भी एक flashback दिखाया जाता है जिसमें Francis और Christina में क्या relationship थी यह मैं पता चलेगा जब Francis की wife और daughter जिन्दा थी तो daughter को babysit करने के लिए Christina हमेशा आया करती थी babysit हो जाने के बाद Francis हमेशा Christina को घर चोड़ता था यहाँ पर वो बहुत सारी बाते करते थे Francis हमेशा अपने daughter की तारिफ करता था एक दिन Christina ने Francis से कहा जिस तरह से अपने daughter पर तुम proud हो उस तरह से कभी भी मेरे parents नहीं हो सकते अपने parents को लेकर वो बहुत ही दुखी थी Christina के घर में सही से environment नहीं था Francis ने Christina को घर छोड़ दिया Christina कहती है जब आप मुझे छोड़ने के लिए आते हो जो हम कार में बाते करते हैं यह उसे बहुत अच्छा लगता है इन दोनों के लिए एक type की यह therapy है एक दूसरे के अच्छे friend बन चुके थे अब इस flashback से हमें कुछ बाते पता चली है Christina के घर में सही से environment नहीं था इसलिए उस्ट्रिप कलब में काम करने लग चुकी थी वो Francis की एक अच्छी friend भी थी अमने wife और daughter के मर जाने के बाद Francis को emotional support की ज़रूरत है इसलिए वो हमेशा Christina को देखने के लिए आता था इन दोनों की relationship में कोई भी attraction का part नहीं था Francis हमेशा Christina के लिए वरी करता था कि जहाँ वो काम कर रही है यहाँ पर वो hurt हो जाएगी इसलिए हमेशा आया करता था हर रात उस पर नज़र रखकर उसे वो protect कर रहा था मूवें में हमने देखा है कि जब Francis अपनी babysitter से बात करता है तो उसे अच्छा लगता है अपनी babysitter में वो Christian को देखता था वो अपनी life से अबे भी move on नहीं कर पा रहा इसलिए अपने wife और daughter के मर जाने के बाद भी वो घर पर एक babysitter रखता है यह movie mainly heartbreak और pen से deal करती है इस movie के characters एक दूसरे में कुछ ना कुछ sympathy ढूंटे है Francis के साथ जो भी हुआ इसके बाद वो move on करने की कोशिश करेगा इसी तरीके से एक थोड़े से cliffhanger पर इस movie की ending हो जाती है आप को वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चनलो को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिवेशन आइकोन दबने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब देख ले थाइंक्यों और आप अपने आपका खैल रखिये